हेलो दोस्त, आज हम लोग प्रतिशत, जो पहले पार्ट में प्रतिशत के बेसिक नॉलेज प्राप्त किए थे और उसी के आधार पर कुछ प्रश्नों का अध्ययन किए थे। पहले पार्ट में हम लोग बारह प्रश्नों का अध्ययन कर चुके हैं, जो अलग अलग तरह के प्रश्न थे और इसी तरह के प्रश्न, इसी तरह के अंकों का केवल बदल करके परीक्षा में प्रश्न पूछे जाते हैं। तो चलिए देखते हैं कुछ अन्य नए तरीके का प्रश्न उसी कड़ी में आगे प्रश्न संख्या तेरह से हम लोग आगे की ओर देखते हैं। प्रश्न संख्या तेरह कहता है, यदि ए की ऊंचाई बी की ऊंचाई से बीस प्रतिशत कम हो तो बी की ऊंचाई ए की ऊंचाई से कितने प्रतिशत अधिक है? तो जो पिछले पार्ट में हम लोग देखे थे, जो कम हो या अधिक हो उसको ऊपर लिखते हैं और उस जो कम या अधिक है उसको सौ में से कम या अधिक करके सौ से गुना कर देते हैं तो आगे की प्रतिशत ज्ञात होता है। तो ए की ऊंचाई में कितने प्रतिशत, ए की ऊंचाई से कितने प्रतिशत अधिक है, तो सीधा सीधी इसको बीस बट्टे एक सौ माइनस बीस ये अस्सी हो जाएगा गुने एक सौ, बीस चौक अस्सी पच्चीस, अर्थात ये आपका आंसर पच्चीस प्रतिशत हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं चौदहवें प्रश्न को। आगे प्रश्न कहता है, यदि चीनी के मूल्य में दस प्रतिशत कमी होने पर इसकी खपत में कितने प्रतिशत वृद्धि करनी होगी कि इस मद में खर्च पर कोई परिवर्तन न हो। तो दस पर यहाँ कह रहा है चीनी के मूल्य में दस प्रतिशत कमी होने पे, तो इसको दस बट्टे एक सौ में से दस माइनस हो जाएगा तो नब्बे गुने एक सौ, एक शून्य से एक शून्य कट जाएगा, ये आपको हो जाएगा ग्यारह पूर्णांक एक बट्टा नौ प्रतिशत। देख रहे होंगे कितनी आसानी से प्रश्नों का अध्ययन, प्रश्न जो सॉल्यूशन हो रहा है एकदम कम से कम समय में। देखिए आगे प्रश्न है, सुरेश को एक परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए छत्तीस प्रतिशत अंक प्राप्त करने थे, उसने चौबीस प्रतिशत अंक प्राप्त किए तथा नौ अंकों से अनुत्तीर्ण हो गए। तो गौर करने की बात है, जहाँ छत्तीस प्रतिशत अंक प्राप्त करता तो वो पास हो जाता, उत्तीर्ण हो जाता। तो चौबीस प्रतिशत अंक प्राप्त किया, यानी प्रतिशत में कमी कितना हो गई? बारह प्रतिशत की। तो वो बारह प्रतिशत कमी होने से उसको नौ अंक कम प्राप्त हुआ। अर्थात सीधा इसको जो कम अंक प्राप्त हुआ सो प्रतिशत में जितनी कमी हुई वो और सौ से गुना कर देंगे, ये आपको पूर्णांक प्राप्त हो जाएगा। तीन तिया नौ, तीन चौक बारह, ये पच्चीस हो जाएगा। पच्चीस तिया पचहत्तर, अर्थात परीक्षा का पूर्णांक पचहत्तर अंक का था। चलिए आगे देखते हैं सोलहवें प्रश्न को। सोलहवां प्रश्न कहता है, एक छात्र एक परीक्षा में एक छात्र ने तीस प्रतिशत अंक लिए तथा वह पैंतालीस अंकों से अनुत्तीर्ण हो गए। दूसरे छात्र ने बयालीस प्रतिशत अंक लिए जो उत्तीर्ण होने के लिए आवश्यक न्यूनतम अंकों से पैंतालीस अंक अधिक है। तो एक जो तीस प्रतिशत लिया तो वो पैंतालीस अंक से अनुत्तीर्ण हो गया, अर्थात वहाँ पैंतालीस अंक कम हुआ था। दूसरे छात्र बयालीस प्रतिशत अंक प्राप्त किया तो इसको जो है पैंतालीस अंक अधिक हो गया। तो अंकों एक Percentage में देख लीजिए, जहाँ कम प्रतिशत था वहाँ कम अंक हुआ, जहाँ ज़्यादा प्रतिशत था वहाँ ज़्यादा अंक हुआ। तो ऐसे में क्या करेंगे, दोनों अंकों को दोनों अंक को जोड़ेंगे और Percentage का अंतर लिख देंगे और उसको सौ से गुना कर देंगे। तो पैंतालीस अंक और पैंतालीस अंक, एक में पैंतालीस अंक कम था, दूसरे में पैंतालीस अंक अधिक था। तो इसको लिखेंगे पैंतालीस प्लस पैंतालीस और प्रतिशत का अंतर बयालीस प्रतिशत माइनस तीस प्रतिशत, अर्थात ये आपको बारह प्रतिशत हो जाएगा गुने एक सौ। तब ये आपको प्राप्त हो जाएगा नब्बे बट्टे बारह गुने एक सौ। नब्बे बट्टे बारह गुने एक सौ प्राप्त हो गया था हमको। नब्बे बट्टे बारह गुने एक सौ, तो ये आपको कट जाएगा पंद्रह छक्का नब्बे, छः दूनी बारह, ये पचास हो जाएगा। तब ये आपको सात सौ पचास हो गया पूर्णांक। अब पूर्णांक प्राप्त हो गया।
अब उत्तीर्णांक क्या होगा? तो उत्तीर्णांक जब पूर्णांक हमको 750 प्राप्त हो गया तो इसका 30 प्रतिशत अर्थात तीस बट्टे एक सौ और तीस प्रतिशत प्राप्त हुआ था तो पैंतालीस अंक से अनुत्तीर्ण हुआ था तो इसमें पैंतालीस जोड़ देंगे, तब हमको ये प्राप्त हो जाएगा दो सौ पच्चीस प्लस पैंतालीस अर्थात दो सौ सत्तर, अर्थात उसका कुल पूर्णांक हो गया, पूर्णांक सात सौ पचास हुआ और उत्तीर्णांक दो सौ सत्तर हो गया। चलिए देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न कहता है, एक कस्बे की जनसंख्या एक लाख छिहत्तर हजार चार सौ है, इसमें वार्षिक दर से वृद्धि होती है, तो दो वर्ष बाद कस्बे की जनसंख्या कितनी होगी? इसमें वार्षिक दर छूट गया है, यहाँ पे वार्षिक दर पाँच प्रतिशत है। तो एक कस्बे की जनसंख्या एक लाख छिहत्तर हज़ार चार सौ है, इसमें पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से वृद्धि होती है, तो दो वर्ष बाद कस्बे की जनसंख्या कितनी होगी? तो जो जनसंख्या दिया गया है मूल उसको लिखेंगे एक लाख छिहत्तर हज़ार चार सौ और पाँच प्रतिशत की दर से वृद्धि होती है तो ये आपको एक सौ में जोड़ देंगे, एक सौ पाँच बट्टे एक सौ का स्क्वायर हो जाएगा, ये। ये कट जाएगा इक्कीस और ये बीस। इस प्रकार हमको प्राप्त हो जाएगा एक लाख छिहत्तर हज़ार चार सौ गुने इक्कीस बट्टे बीस गुने इक्कीस बट्टे बीस, एक शून्य एक शून्य दो शून्य से दो शून्य ये कट जाएगा, चार से ये भाग दे देंगे तो चार सौ इकतालीस होगा। चार सौ इकतालीस को इक्कीस गुने इक्कीस से गुणा करेंगे तो हमको प्राप्त हो जाएगा एक लाख चौरानवे हज़ार चार सौ इक्यासी। अर्थात कस्बे की जनसंख्या एक लाख छिहत्तर हज़ार चार सौ थी, जिसमें पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से वृद्धि होगी तो दो वर्ष बाद उसकी जनसंख्या एक लाख चौरानवे हज़ार चार सौ इक्यासी हो जाएगी। चलिए देखते हैं अगले प्रश्न को।
अगला प्रश्न कहता है, एक शहर की जनसंख्या एक लाख इक्कीस हज़ार है तो इसमें दस प्रतिशत की दर से वृद्धि होती है तो दो वर्ष पूर्व शहर की जनसंख्या कितनी होगी? अब देखिए, इससे पहले प्रश्न में था दो वर्ष बाद, तब तो प्रतिशत ऊपर जोड़ के लिखे थे। अब ये दो वर्ष पूर्व की बात जब कहेगी तो इसमें कुछ नहीं करना है, जो प्रतिशत है उसको कमी कमी या वृद्धि है उसको लिखेंगे नीचे में हर के रूप में। तो देखिए डायरेक्ट इसको कैसे हल करते हैं। शहर की जनसंख्या दो वर्ष पूर्व कितनी होगी, तो जो जनसंख्या वर्तमान में है एक लाख इक्कीस हज़ार उसको देंगे गुने एक सौ बट्टे एक सौ दस गुने एक सौ बट्टे एक सौ दस। ये ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि ये दो वर्ष पूर्व कह रहा है, इसीलिए Percentage को जोड़ के हर के रूप में लिखे। यदि दो वर्ष बाद कहता तो Percentage को जोड़ के अंश के रूप में लिखते। देखिए एक शून्य से एक शून्य, एक शून्य से एक शून्य कट गया। अब ग्यारह और ग्यारह का एक सौ इक्कीस होगा, ये एक हज़ार मरतबे से कट जाएगा। एक पर तीन शून्य, एक एक शून्य यहाँ, एक शून्य यहाँ, अर्थात ये एक पे पाँच शून्य। अर्थात शहर की जनसंख्या दो वर्ष पूर्व एक लाख थी। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न कहता है, एक मशीन बारह हजार रुपया में खरीदी गई, इसका दस प्रतिशत दर से अवमूल्यन हुआ। अवमूल्यन का मतलब होता है जो कीमत में कमी। तो दो वर्ष बाद इस मशीन का मूल्य क्या होगा? तो जो कमी या वृद्धि है उसको सौ में माइनस करेंगे, जितने वर्ष की बात कहेगा उतने वर्ष उसको मल्टीप्लाई कर देंगे, आंसर हमको प्राप्त हो जाएगा। तो जैसे मूल्य था एक लाख बीस हज़ार, दस प्रतिशत की दर से अवमूल्यन हो रहा था तो एक सौ में दस माइनस कर देंगे, नब्बे बट्टे सौ, दो वर्ष करा दो बार इसको गुना करके लिख देंगे। एक शून्य से एक शून्य, एक शून्य से एक शून्य ये कट जाएगा, एक शून्य एक शून्य यहाँ दो गो जीरो से दो गो जीरो कट जाएगा। अब नौ नौ इक्यासी और इक्यासी को बारह से गुना कर देंगे और उस पर दो गो जीरो आ जाएगा, तो ये आपको प्राप्त हो जाएगा संतानवे हज़ार दो सौ। अर्थात जिस वस्तु का दाम, मशीन का दाम एक लाख बीस हज़ार था, दस प्रतिशत अवमूल्यन के बाद उस वस्तु का कीमत दो वर्ष बाद संतानवे हज़ार दो सौ रह जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं।
अगला प्रश्न है, एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, हारने वाले उम्मीदवार ने इकतालीस प्रतिशत मत प्राप्त किया और तथा वह पचपन सौ अस्सी मतों से पराजित हो गया। तो यहाँ पर प्रतिशत में मत है तो कुल मत के प्रतिशत था सौ प्रतिशत। जब हारने वाला इकतालीस प्रतिशत प्राप्त किया तो जीतने वाला उनसठ प्रतिशत प्राप्त करेगा। क्योंकि टोटल प्रतिशत मतों का प्रतिशत सौ होगा तो सौ में हारने वाला जब इकतालीस किया तो जीतने वाला उनसठ, चूँकि दोनों का योग एक सौ होगा। अब हारने वाले और जीतने वाले दोनों के मतों में अंतर कितना हो जाएगा? उनसठ माइनस इकतालीस अठारह, अर्थात हारने वाले और जीतने वाले दोनों के मतों का प्रतिशत में अंतर अठारह, और यहाँ दिया गया है जो पचपन सौ अस्सी मतों से वो पराजित हो गया, तो अंतर ही हुआ ना हारने वाले। तो पचपन, अब इसको कुछ नहीं करेंगे, पचपन सौ अस्सी बट्टे मतों के प्रतिशत का अंतर अठारह गुने एक सौ। अब इसको भाग दे के गुना कर दीजिए, कुल मतों की संख्या प्राप्त हो जाएगी। तो इस प्रकार ये तीन सौ दस मरतबे कट जाएगा, तीन सौ दस को एक सौ से गुना कर देंगे तो इकतीस हज़ार हो जाएगा कुल मतों की संख्या। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न कहता है, एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, एक उम्मीदवार ने कुल वैध मतों का पचपन प्रतिशत मत प्राप्त किए तथा बीस प्रतिशत मत अवैध घोषित हो गए। तो जो अवैध घोषित हो गए वो तो हट ही जाएगा। यदि कुल मतों की संख्या पचहत्तर सौ हो तो हारने वाले उम्मीदवार ने कुल वैध मतों कितने प्राप्त किए थे? तो इसको Percentage को पहले गौर करना है कौन कितना प्राप्त किया। सबसे पहले कुल मत पचहत्तर सौ था, कुल मत पचहत्तर सौ है, उसमें बीस प्रतिशत अवैध हो गया तो एक सौ में से बीस माइनस करके गुना कीजिए अस्सी बट्टे एक सौ, अर्थात एक सौ से एक सौ कट जाएगा, ये आपको छः हज़ार हो गया। अर्थात मत पड़ा था कुल वैध छः हज़ार। अब वैध मतों में एक जो है सो पचपन प्रतिशत प्राप्त करता है, चूँकि कुल प्रतिशत सौ होता है, एक पचपन किया तो दूसरा पैंतालीस करेगा।
तो जो पचपन किया वो जीता है और जो पैंतालीस प्रतिशत करा है वो हारा है। तो हारने वाले का प्रतिशत हो गया पैंतालीस। अब छः हज़ार का पैंतालीस प्रतिशत निकाल देंगे, वही हारने वाले उम्मीदवार का प्रतिशत हो जाएगा। क्योंकि यहाँ वैध मतों का पचपन प्रतिशत मत प्राप्त किया है तो दूसरे प्रत्याशी कितना प्राप्त किया? हारने वाला पैंतालीस प्रतिशत प्राप्त किया है, ये लूजर का प्रतिशत है। तो कुल मत हारने वाला कितना, कुल वैध मत था छः हज़ार का पैंतालीस प्रतिशत, पैंतालीस बट्टे एक सौ, दो जीरो से दो जीरो खत्म हो जाएगा। इस प्रकार आपको सत्ताईस सौ, अर्थात हारने वाले प्रत्याशी जो है सत्ताईस सौ मत प्राप्त किया था। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न कहता है, एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे। इस चुनाव में आठ प्रतिशत मतदाताओं ने अपने मत का प्रयोग नहीं किया। एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, इस चुनाव में आठ प्रतिशत मतदाताओं ने अपने मत का प्रयोग नहीं किया। जीतने वाले उम्मीदवार ने कुल मतों का अड़तालीस प्रतिशत मत लेकर दूसरे उम्मीदवार को ग्यारह सौ मतों से पराजित कर दिया। इस चुनाव में कुल कितने मतदाता थे? तो सबसे पहली बात है, जब आ, टोटल प्रतिशत में लेंगे तो मतों का प्रतिशत सौ सौ प्रतिशत है। जब आठ प्रतिशत मतदाता जब मत का प्रयोग नहीं किया तो कितने प्रतिशत मतदाता मत का प्रयोग किया? बिरानवे प्रतिशत मतदाता मत का प्रयोग किया। अब जीतने वाला उम्मीदवार कितना प्रतिशत मत प्राप्त किया है? जीतने वाला अड़तालीस प्रतिशत मत प्राप्त किया है और कुल जो वैध मत है बिरानवे है और जीतने वाला अड़तालीस है तो हारने वाला कितना प्राप्त किया? वो चौवालीस प्रतिशत प्राप्त किया। तो जीतने वाले और हारने वाले के मतों के प्रतिशत में अंतर है चार प्रतिशत और यहाँ कुल मत अथी दोनों के जीतने वाले और हारने वालों के मतों की संख्या में अंतर है ग्यारह सौ। तो अब तो आ गया ग्यारह सौ में चार से भाग दे के सौ से गुना कर देंगे, मेरा कुल मत प्राप्त हो जाएगा। अब कुल मत प्राप्त करने के लिए ग्यारह सौ बट्टे चार गुने एक सौ, ये पच्चीस मरतबे कट जाएगा। पच्चीस को ग्यारह से गुना कर देंगे तब हमको प्राप्त हो जाएगा सत्ताईस हज़ार पाँच सौ। इस प्रकार कुल मतदाता सत्ताईस हज़ार पाँच सौ थे, जिसमें से आठ प्रतिशत मतदाता अपने मत का प्रयोग नहीं किया और जो उम्मीदवार था अड़तालीस प्रतिशत प्राप्त किया और दूसरे को ग्यारह सौ मतों से पराजित किया था। चलिए दोस्तों, अगर ये सवाल शॉर्ट ट्रिक आपको समझ में आया हो तो इस वीडियो को लाइक कमेंट ज़रूर कीजिएगा और किसी तरह की समस्या हो प्रश्नों के हल करने में तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, मैं आपकी समस्याओं को दूर करने का कोशिश करूँगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।